प्रदेश में उनहत्तर हजार शिक्षकों की भर्ती पर हाईकोर्ट के आदेश के बाद सीएम योगी आदित्यनाथ अब हाई लेवल मीटिंग कर चुके हैं और निर्देश भी दे चुके हैं। इस बैठक में योगी ने साफ निर्देश दिया है कि हाईकोर्ट के निर्देशों के मुताबिक ही काम होगा। योगी ने साफ कहा है कि जिसे आरक्षण का फायदा मिलना है उसे फायदा मिलेगा और साथ ही उन्होंने यह भी साफ कर दिया है कि किसी के साथ भी अन्याय नहीं होने दिया जाएगा। इसके अलावा यह माना जा रहा है कि बेसिक शिक्षा विभाग नए सिरे से मेरिट लिस्ट को भी जारी करने वाला है। वहीं हाईकोर्ट के ऑर्डर के बाद यूपी में सियासत अब चरम पर है। रविवार की शाम को इस मामले पर हाई लेवल मीटिंग हुई थी। बैठक में योगी आदित्यनाथ ने साफ कहा, बेसिक शिक्षा विभाग के ऑफिसर हाईकोर्ट के आदेश के मुताबिक आगे बढ़ें। तीन महीने के अंदर उनहत्तर हजार सहायक शिक्षकों की नियुक्ति के लिए नई लिस्ट तैयार की जाए। उत्तर प्रदेश सरकार का स्पष्ट मत है कि संविधान द्वारा प्रदत्त आरक्षण की सुविधा का लाभ आरक्षित श्रेणी के अभ्यर्थियों को प्राप्त होना चाहिए और साथ ही किसी भी अभ्यर्थी के साथ अन्याय नहीं होना चाहिए। सीएम योगी आदित्यनाथ ने यह भी निर्देश देने से पहले बेसिक शिक्षा विभाग के ऑफिसर से पूरे मामले को समझा और निर्देश जारी कर दिए। अब यह समझिए कि इस मामले में क्या हो सकता है। बेसिक शिक्षा विभाग नई लिस्ट तैयार करेगा। दोबारा लिस्ट बनने से पांच से छह हजार शिक्षक प्रभावित होंगे। नई लिस्ट के प्रभावित लोगों के लिए प्रस्ताव तैयार किया जाएगा। और शिक्षक भर्ती मामले में हाईकोर्ट के आदेश के बाद से ही अखिलेश यादव हमलावर हैं। हाईकोर्ट का फैसला आने के बाद मायावती भी योगी सरकार को घेर चुकी है। वहीं केशव प्रसाद मौर्य ने योगी की खुलकर तारीफ की है।
हमारी डबल इंजन की सरकार स्वतंत्र भारत के इतिहास में सबसे अच्छा काम कर रही है। दुनिया में मोदी जी जैसा नेता कोई दूसरा है क्या? देश में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी जैसा दूसरा मुख्यमंत्री है क्या? तो जब देश का नेता हमारा दुनिया का सबसे शक्तिशाली, प्रभावशाली और प्रदेश के हमारे मुख्यमंत्री जब पूरे देश के मुख्यमंत्रियों की तुलना होती है उसमें सबसे अच्छा काम उनकी अगुवाई में किया जा रहा है, तो पीछे होना चाहिए या आगे होना चाहिए?
और इस पर बात करने के लिए हमारे साथ हमारे सहयोगी विशाल प्रताप सिंह जुड़ गए हैं। अब विशाल, योगी आदित्यनाथ ने मीटिंग की है, कुछ तो फॉर्मूला निकाला होगा, कुछ तो निर्देश दिया होगा जिससे कि जो पहले से नौकरी कर रहे हैं उन्हें भी दिक्कत ना हो और जो लोग नाराज थे उन्हें भी शामिल कर लिया जाए नौकरी में। और लेकिन साथ ही जिस तरह से डिप्टी सीएम ने भी तारीफ कर दी योगी आदित्यनाथ की, कुल मिलाकर इस वक्त लखनऊ में चल क्या रहा है?
देखिए अमित, अगर बात किया जाए कल की मीटिंग की तो एक चीज तो बिल्कुल स्पष्ट कर दी है मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अधिकारियों के साथ बैठक करने के बाद, जो मीटिंग लगभग दो घंटे चली है, कि सुप्रीम कोर्ट की जो गाइडलाइंस हैं उसका पालन किया जाएगा, हाईकोर्ट लखनऊ बेंच का जो आदेश है उसका अक्षरशः पालन किया जाएगा और नई लिस्ट तैयार करने के साथ साथ इस बात का विशेष ख्याल रखा जाएगा कि आरक्षित अभ्यर्थियों के साथ किसी भी तरीके का अन्याय ना हो, जो भी उनका कोटा हो वो उनको पूरी तरीके से आवंटन किया जाए। हालाँकि सरकार ये बिल्कुल स्पष्ट कर चुकी है कि सरकार ने जो कोटा आवंटन किया था वो उसी देखरेख में किया था, नियमावली के तहत ही किया था, लेकिन सरकार की तरफ से कल से फिर से इस बात को रिपीट किया गया है कि किसी भी आरक्षित अभ्यर्थी या फिर अनारक्षित अभ्यर्थी के साथ अन्याय नहीं होगा। हाँ, हमारे पास जो सूत्रों के मुताबिक जो महत्वपूर्ण जानकारी है अमित, वो ये है कि लगभग 6000 जो अभ्यर्थी हैं वो इस नई लिस्ट के आने से प्रभावित हो सकते हैं। तो बहुत मुमकिन है, सूत्रों के मुताबिक हमको ये जानकारी बताई जा रही है कि सरकार नए नियमों का हवाला देते हुए कुछ नई नियुक्तियों की ओर इशारा कर सकती है। जहां उनहत्तर हजार शिक्षकों की भर्ती की गई थी, सरकार कोशिश कर सकती है कि 6000 जो अभ्यर्थी प्रभावित होंगे उनको भी किसी तरीके से समायोजित किया जाए, यानी कि जिन अड़सठ हजार शिक्षकों को नौकरी दी गई थी, सरकार की पूरी कोशिश यही है कि किसी भी शिक्षक की नौकरी ना जाए, किसी भी शिक्षक को परेशानी का सामना न करना पड़े और जो भी नियमावली है, चाहे वो आरक्षण की हो या फिर बेसिक शिक्षा विभाग की हो, सभी नियमावली का पालन किया जाए और ये कोशिश किया जाए कि रास्ता ऐसा निकाला जाए कि अगर कुछ लोगों को समायोजित करना पड़े नए तरीके से तो उनको भी कर लिया जाए और जो लोग नौकरी कर रहे हैं, शिक्षक जो लगातार काम कर रहे हैं, बच्चों को पढ़ाई कर रहे हैं बेसिक शिक्षा विभाग में, उनकी नौकरी पर किसी भी तरीके से खतरा ना बन पाए। तो इस तरीके के महत्वपूर्ण जो निर्देश हैं वो योगी आदित्यनाथ ने कल सरकारी विभाग के अधिकारियों के साथ बैठक करने के बाद दिए हैं, जिसमें चीफ सेक्रेटरी, प्रमुख सचिव गृह, प्रमुख सचिव मुख्यमंत्री, प्रमुख सचिव न्याय और बेसिक शिक्षा विभाग के सभी अधिकारी मौजूद थे।
जी।
अमित,
लेकिन साथ ही जो कल बयान आया उसको लेकर भी मैंने एक सवाल किया आपसे कि पहले योगी आदित्यनाथ की ओर से निर्देश आते हैं कि इस मामले में जिनको भी जो कोटे में आरक्षण में जिनको जगह मिलनी है उनको न्याय मिलेगा, उसके बाद डिप्टी सीएम का बयान आना, योगी आदित्यनाथ का तारीफ करना, उनकी तारीफ की गई है, इसे किस तरह से देखा जा रहा है?
देखिए अमित, इससे बिल्कुल इनकार नहीं किया सकता है कि केंद्रीय नेतृत्व ने एक बहुत ही स्पष्ट मैसेज दे दिया है, जब तीनों यानी कि मुख्यमंत्री और दोनों डिप्टी सीएम दिल्ली में मौजूद थे, कि कोई भी ऐसी बात बाहर ना आने पाए, कोई भी ऐसी चीज बाहर ना दिखे जिससे ये मैसेज जाए कि पार्टी में ठीक सब कुछ नहीं चल रहा है, क्योंकि इससे न सिर्फ पार्टी को दिक्कत होती है बल्कि मैसेज खराब जाता है। और ये माना जा रहा है कि केंद्रीय नेतृत्व के सामने जब तीनों बड़े नेता बैठे थे तो उनके बीच की जो थोड़ी बहुत खटपट थी उनको भी शांत करा दिया गया है और उपचुनाव से पहले भारतीय जनता पार्टी में, उत्तर प्रदेश सरकार में सब कुछ ठीक दिखे, उसकी शुरुआत कल से हो चुकी है।
जी।
जब डिप्टी सीएम का जिस बयान का आपने जिक्र किया और IndiaTV के दर्शकों ने भी देखा कि उन्होंने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की मंच से खुली तारीफ की है, तो ये आने वाले दिनों में और भी देखने को मिल सकता है, क्योंकि तीनों नेताओं के बीच में जो कन्वर्सेशन है वो बढ़ा है और मंचों से तारीफ भी शुरू हो गई है।
हम्म। बिल्कुल। जी। ठीक है विशाल, तो योगी आदित्यनाथ ने साफ कर दिया है कि हाईकोर्ट की ओर से जो ऑर्डर आया है उसको लागू किया जाएगा, नई मेरिट लिस्ट आएगी और जिनको लगता है कि उनके साथ न्याय नहीं हुआ है उनके साथ न्याय होगा, किसी के साथ भी अन्याय नहीं होने जा रहा है।
अमित।